अधानों के लिए होलिस्ट्रिक तरीके से काम हुआ है सबका प्रयास की भावना से आज़ देश के हेल्थ इन्फरा को हेल्थ प्लानिंग को इंटिग्रेटेड करने का राष्ट्रिय संकल्पों से जोड़ने का काम तेजी से हो रहा है हम हेल्थ सेक्टर में आज जो चुनोतियां हैं उनसे निपटने के साथ साथ भविष्यकों सुरक्षित बना रे के लिए निरंतर काम में जूटे हैं वो वज़ें जो बिमारियों का कारण बनती हैं उन्हें दूर करने का प्रयास हो रहा है बिमार होने की स्थिति में इलाज सस्ता और सुलब हो इस पर हमारी सरकार का ध्यान है और उसके साथ ही डॉक्टर और मेडिकल इंफ्रा की केपसिटी का विस्तार करके स्वास्त सेवाओं को बहतर बनाया जा रहा है साथ क्यों इसलिए अपने हेल्थ सेक्टर को ट्रांस्फॉर्म करने के लिए देशाच प्रिवेंटिव हेल्थ एफ़र्डेबल हेल्थ केर सप्लाइशाइड इंटर्वेंशन और मिशन मोड अभ्यानों को गती दे रहा है प्रिवेंटिव हेल्थ केर को योग, आयरुवेथ, फीट इन्या मूवमेंट, युनिवर्सल इम्मुनाइजेशन जैसे माध्यमों से प्रोटसाइड किया जा रहा है स्वच्छ भारत मिशन और हर गर्ल जल जैसी राष्टी योजनाओं से गाव और गरीप परिवारों को अनेक बिमारियों से बचाने में मदद मिल रही है आर्थेनिक और दूसरे चरणों से जो पानी प्रदूशित होता है देश के अनेक राज्यों में कैंसर का भी एक बड़ा कारण है हर घर जल अभियान के से इसके द्वारा इस समस्यां के समाधान में बहुत मदद मिल रही है साथियों लंबे समय तक हमारे हाँ गरीब और दिम्न मद्न वर्ग स्वास्त सुविदावें से इसलिए बंचित रहे क्योंकि या तो इलाज सूलब ही नहीं था या बहुत महंगा था गरीब अगर गंबीर बिमारी से ग्रसीद होता था तो उसके पास दो ही भी कल्पते या तो वो कर दे ले अपना घर या जमीन बेचे या फिर इलाज का विचार ही ताल दे कैंसर की बिमारी तो ऐसी है जिसका नाम सुनते ही गरीब और मद्यम्भर्ग हिम्मत हारने लगता है गरीब को इसी कुछुक्र इसी चिंता से बहार निकालने के लिए देश सस्ते और सुलब के लिए निरंतर कदम उठा रहा है बिते सालों में कैंसर के इलाज के लिए जरूरी दवाओं की क्यूमत में काफी कमी की गई है अभी मन्सुक बाइस का विस्तार से बता भी रहे थे पस्टिम मंगाल सहीत पुरे देश में जो आठ हजार से ज़्यादा जन आउसदी केंदर स्थापित किये गए हैं उनमें बहुत सस्थे दाम पर दवाईयां और सर्जिकल सामान दिये जा रहे हैं इन स्टोर्स पर कैंसर की भी 50 से अधिक दवाईयां बहुत कम कीमत पर उपलब्द हैं कैंसर की सस्ती दवाओं को उपलब्द कराने के लिए विशेस अम्रित स्टोर भी देश भर में चल रहे हैं सरकार का यही सेवा भाव यही सम्वेदन सिल्ता गरीबों को सस्ता इलाज सुनिस्चित करने में मदद कर रहा है सरकार ने पांसो से ज़्यादा दवाईयों की जो कीमत नियंतरित की है वो भी मरीजों के हर साल तीन हजार करोर रुपे से भी ज़्यादा रकाम बचा रही है नागरीकों के पैसे बच रहे हैं कोरोनरी स्ट्रेंट्स की कीमत तो फिस्ट किये जाने की वज़े से हाट के मरीजों के हर साल चार हजार पांसो करोर रुपे से ज़्यादा बच रहे हैं सरकार ने नी इंप्लांट्स की कीमत कम करने का जो निल्ले किया